जब आँखों में अरमान लिया, मंजिल को अपना मान लिया, अब मुश्किल है या आसान है, ठान लिया तो ठान लिया। ठान लिया है कि सरकारी नौकरी लगना है, लेकिन उसमें व्यवधान बहुत आ रहे हैं। बिल्कुल व्यवधान आएँगे, जब भी कोई अच्छा कार्य होता है व्यवधान तो आते ही हैं, है ना। लेकिन अब जब पशु परिचर भर्ती परीक्षा 21 सितंबर को होने वाली थी, वो अचानक से 15 दिसंबर को जाती है, लगभग ढाई महीने उसमें अतिरिक्त मिलते हैं, तो उसका क्या प्रभाव पड़ता है? मतलब कुछ लोग इसे नेगेटिव ले रहे हैं कि मेरी पढ़ाई नहीं हो रही है, दिमाग खराब हो गया, ये हो गया, वो हो गया। कुछ लोग इसे पॉजिटिव ले रहे हैं कि अच्छा हुआ ढाई महीने एक्स्ट्रा मिले हैं, ढंग से पढ़ाई होगी। तो इसका किस प्रकार से विश्लेषण करें, इसीलिए मैं इस वीडियो में आपके सामने हाजिर हुआ हूँ। चलिए, तो अब मैं आपको एक थोड़ा सा ट्रैक रिकॉर्ड बताता हूँ, हिस्ट्री बताता हूँ कि जब जब परीक्षाएँ आगे बढ़ी है तो विद्यार्थियों का क्या रुख रहा है और उस भर्ती परीक्षा में सेलेक्ट होने वाले और असफल होने वाले विद्यार्थियों की क्या मानसिकता रही है, इस वीडियो में आपको विश्लेषण करके बताता हूँ। सबसे पहले मैं आपको विश्लेषण करके बताता हूँ, आरपीएससी में वेटनरी ऑफिसर की भर्ती थी 2016 की, है ना, जिसमें मैं सेलेक्ट हुआ था, वर्तमान जिसमें नौकरी में हूँ वो मेरी नौकरी थी। उसमें आप पता करें तो पशु चिकित्सा अधिकारी का परीक्षा पेपर था वो चार बार आगे खिसका, है ना, और हर बार ही उसमें ज़्यादा नहीं 15-20 दिन महीना भर ही मिलता था, ठीक है। लेकिन मैं खुद स्वयं कैंडिडेट था तो मैं अपने विचार अपने मन की बात बता सकता हूँ, क्योंकि देखो मैंने इधर उधर उनको उनको नहीं देखा, ठीक है, खुद को देखा है, मेरे विद्यार्थियों को देखा है। तो मुझे बड़ी खुशी होती थी कि अरे यार 20 दिन एक्स्ट्रा मिले हैं, चलो ये पढ़ेंगे, है ना, एक महीना एक्स्ट्रा मिला चलो ये पढ़ेंगे। तो ऐसे करके मैं मेरी विचारधारा हूँ, मुझे बड़ा अच्छा लगता था जब परीक्षा आगे बढ़ती थी। क्यों? क्योंकि परीक्षा की संपूर्ण तैयारी करने में समय लगता है, उसका विश्लेषण, उसका एनालिसिस, परीक्षा में कैसे प्रश्न आएंगे, रिवीजन, ये वो बहुत सी चीज़ें। उसके बाद आपके अभी तुरंत सुपरवाइजर की परीक्षा हुई थी जो प्रस्तावित थी आपके, है ना, 2023 में, है ना। पहले ये प्रस्तावित थी अपने लगभग अक्टूबर के आसपास, हाँ, एग्जाम डेट भी आ गई थी। फिर है ना ये आचार संहिता लगने से वो सीधी एग्जाम हुई 4 फरवरी को, यानी उसमें भी लगभग 3-4 महीने आगे खिसका दिया गया, है ना। पुलिस के जो अपने हैं वो फिजिकल हुए थे, उसको भी आचार संहिता से आगे कर दिया गया था। पशु परिचर भर्ती भी आप देखो उस समय, है ना, मई जून में प्रस्तावित की और उसका फॉर्म भरने की डेट भी आ चुकी थी 13 तारीख की, ठीक है, 13 अक्टूबर मुझे याद है। और बीच में उसका 10 तारीख को नोटिफिकेशन आता, अपरिहार्य कारणों से टाल दिया जाता है। तो उस समय देखो मेंटलिटी क्या थी लोगों की, याद करो वो दिन। मैं यूट्यूब पे लगातार कक्षाएं लेता था, ऐसे ही चिल्ला चिल्ला के बच्चों को बताता था, तो बच्चे अरे सर ये तो भर्ती अब कैंसिल हो गई है ना, ये भर्ती तो अब आएगी नहीं, क्यों, सरकार चेंज हो जाएगी, पहले ये कांग्रेस सरकार थी उन्होंने ये भर्ती निकाली थी अपने वोट बैंक के लिए, अब बीजेपी सरकार इसे क्यों भरेगी। इस प्रकार से कई अनेकों अनेक विवाद आए। चलो आए तो आए, क्या कर सकते हैं, लोगों की मानसिकता है, किसी को रोक नहीं सकते, है ना।
फिर वापस है ना जनवरी के अंदर नोटिफिकेशन आया, है ना, इसके फॉर्म भरे गए और इसकी परीक्षा तिथि भी आ गई, ठीक है। और उसके बीच में सुपरवाइजर में जो ढाई तीन महीने मिले उसमें हमने क्या किया और बच्चों ने क्या किया। उसमें दो प्रकार के बच्चे होते हैं। एक तो ये होता है कि अरे यार परीक्षा आगे खिसक गई, चलो बाद में पढ़ाई कर लेंगे, तो उन प्रकार के बच्चों को माफ़ करना भाई, उनका सिलेक्शन थोड़ा टफ होता है, क्योंकि जब आप एक दिन भी रिलैक्स करते हैं तो आपसे सौ बच्चे आगे निकल जाते हैं, और दो तीन दिन या दस दिन रिलैक्स किया तो माफ़ करना आप बहुत पीछे रह जाओगे। अब आपको भागना पड़ेगा और क्या पता भाग के आप पकड़ पाओ या नहीं पाओ, ठीक है। दूसरे प्रकार के वो बच्चे होते हैं जो खुश होते हैं कि अच्छा चलो अच्छा हुआ यार परीक्षा आगे बढ़ी, मैं अच्छे से रिवीजन करूंगा। क्यों? क्योंकि आपका खाली एक सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। तो उन बच्चों में जो सुपरवाइजर में ढाई तीन महीने अपनी पूरी एकदम है ना कड़ी मेहनत के साथ जुटे हुए थे, वो चार फरवरी को सेलेक्ट होने वाले हो गए, है ना। अब क्या हुआ, उस चार फरवरी को पेपर एनिमल हस्बेंड्री का ही सबसे खतरनाक आया था। एग्रीकल्चर इजी थी, बाकी भी इजी था। हिंदी जो पहले टफ आई थी 2021 में, इस बार हिंदी भी इजी आई। अब उस एनिमल हस्बेंड्री के 20 क्वेश्चन ने पूरा माहौल बना। 20 में से कम से कम 13 क्वेश्चन ऐसे थे जो सोचने वाले थे और 10-11 क्वेश्चन खतरनाक थे। इन चार क्वेश्चन आउट ऑफ सिलेबस भी थे। तो मेरे भाई जब तीन महीने मिले तो उस आउट ऑफ सिलेबस को पढ़ना था ना। जब तीन महीने मिले तो आपको अपने आप को सिक्योर करना था ना। आप क्यों इतने पीछे रह गए? तो कुल मिला के ऐसा है कि जो समय मिलता है वो समय भगवान दे रहा है आपको कि ले बेटा अच्छे से नौकरी के लिए तैयारी कर ले, और आप उस भगवान की अवहेलना करके है ना गम मनाते हो कि सर परीक्षा आगे चली गई। अरे भाई तुम्हारे कौन सा सिलेक्शन होने वाला था, जो तुम्हें कौन सी चीजें आती थी? क्या तुम्हें हिस्ट्री अच्छे से आती, क्या तुम्हें कल्चर अच्छे से आती, क्या तुम्हें गणित अच्छे से आती, क्या तुम्हें साइंस का एक एक सब्जेक्ट आता, क्या तुम्हें पशुपालन की पूरी पच्चीस यूनिट आती है? नहीं ना, उसमें जगह जगह तुम्हें दिक्कत है तो दिक्कत है तो उसको सॉल्व करके फिर जाओ ना। युद्ध में जाना तो तैयारी से जाओ, आधे अधूरे शस्त्र लेके जाओगे शहीद हो जाओगे। सही बात है। तो आपको युद्ध में जाने से पूर्व में अच्छे से मौका दिया है। एक बात बताओ, 21 सितंबर को भी था तो ढाई महीने आपकी नौकरी पहले लग जाएगी। माफ करना, कई बार डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में साल साल लग जाता है। आपको नौकरी देने में सरकार ने तीन महीने एक्स्ट्रा लगाए तो वो इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट है कि नौकरी की तैयारी में सरकार ने ढाई तीन महीने एक्स्ट्रा दिए, है ना। तो दो प्रकार के लोग हैं, पॉजिटिव लोग जीत जाएंगे, नेगेटिव मैं तो नहीं बोलूंगा हार जाएंगे, तो नेगेटिव पॉजिटिव हो जाओ, क्योंकि हर नेगेटिव में सिर्फ एक बिंदु की ही देरी है। यदि आपके दिमाग में नेगेटिव विचारधारा आ रही है, यही होता है नेगेटिव, है ना, आ रही है, मेरे भी आती है, सबके आती है, कुछ मत करो, एक नेगेटिव और लगा दो, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाता है। इसीलिए डॉक्टर का साइन प्लस रखा है। तो पॉजिटिव सोचो, आपका जो ये पंद्रह दिसंबर है ये आपके लिए बहुत बड़ी तारीख होनी चाहिए। पंद्रह दिसंबर जो है, पंद्रह दिसंबर जो है इसके लिए बड़ी तारीख होनी चाहिए। इसके लिए आपको यहाँ पर आज से बात करें, पंद्रह दिसंबर को आज से बात करें तो पंद्रह दिसंबर को यदि अपन ले तो दिसंबर को यहाँ ले लेते हैं ताकि अपन रणनीति में बात कर सके क्या क्या करने वाले हैं और किस प्रकार से आपको इसमें फायदा होने वाला है। चलो मैं मानता हूं, चलो पंद्रह मार्च से हालांकि वीडियो 11-12 मार्च को आ रहा है, लेकिन 15 मार्च से अपना कोर्स भी आएगा और 15 मार्च से इस पर रणनीति भी आएगी। दो दिन रिलैक्स कर लो, भले गम मना लो, और क्या है कि भाई अरे यार मेरी तो नौकरी लगनी थी, आगे बढ़ गई है ना। ये है बेरोजगारी का गम, आप क्या जानो। जैसे मेरे कमेंट आते हैं, बेरोजगारी का गम आप क्या जानो। अरे भाई मैं बेरोजगार खुद था यार, मैंने बेरोजगारी के चार पाँच साल निकाले, लेकिन आपको बताऊँ मैंने ये शब्द कभी यूज़ नहीं किया, मैंने साइड में पढ़ाना चालू किया। मैं दो हज़ार ग्यारह में पास आउट हुआ था, सोलह में नौकरी लगी थी, पाँच साल नौकरी मेरी नहीं लगी, लेकिन मैं बैठा नहीं था। स्कूलों में, कॉलेजों में, जगह जगह माथा मारता रहा, जगह जगह पढ़ता रहा, पढ़ाता रहा, पढ़ता रहा, पढ़ाता रहा। आज भी वो कर रहा हूँ, आज भी मेरी नौकरी लगी हुई, फिर भी मैं आप लोगों के लिए संघर्ष कर रहा हूँ, ध्यान रखना। तो यहाँ पर 15 मार्च से 15 दिसंबर में आप गिनो कितने हैं, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, नौ महीने। नौ महीने में तो भाई साहब एक बच्चा डेवलप हो जाता है, ठीक है। नौ महीने में एक जिंदगी बन जाती है। तो ये आपकी भी जिंदगी है। वो जिंदगी जो माँ के कोख में पैदा हुई थी, वो माँ की देन थी, ध्यान रखना। उस माँ के लिए आपको नौ महीने कार्य करना है, है ना। उन पिताजी के लिए जिनकी चेहरे पे फिक्र है कि मेरे बच्चे का, है ना, सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, नौकरी लगेगी नहीं लगेगी, ये जिंदगी भर क्या करेगा, उस फिक्र को फक्र में बदलने के लिए काम करना है, ठीक है। माफ करना, छोटी तैयारियों से जंग नहीं जीती जाती है, बड़ी तैयारी लगती है। यूपीएससी में लोग तीन तीन चार चार साल लगाते हैं। पीएमटी मैंने चार साल दी थी खुद ने, चार साल लगे थे। और भी अनेकों अनेक एग्जाम्पल आपके सामने जो सफल हुए हैं, कई बार वो असफल हुए। तो भाई मेरा आप असफल क्यों हो? आप नौ महीनों में बार बार पढ़ो, बार बार पढ़ो, बार बार पढ़ो। तो सर इसमें कैसे रणनीति रहेगी? तो पंद्रह मार्च से मैं आपका लगातार एप्लीकेशन पे, ट्रिक्स वाले पे काम करना चालू कर रहा हूं। पंद्रह मार्च से लेकर अपन लगभग ढाई महीने में कोर्स करेंगे, पूरा अच्छे से करेंगे, ठोक बजाकर, जैसे अभी आप देख रहे हो ना, एकदम शांति से स्टूडियो से लाइव, जिसमें किसी प्रकार के कोई कमेंट नहीं, कोई बातचीत नहीं, कोई इधर उधर का कुछ नहीं, सिर्फ और सिर्फ आप और मैं और आपके मोबाइल पर मेरी शानदार कंटेंट ट्रिक्स वाली क्लास है। ठीक, ढाई महीने आपके बीत गए मेरे साथ, ये ढाई से तीन महीने मान लो जी, ठीक है। फिर आपके दो महीने या ढाई महीने वापस प्रैक्टिस ही प्रैक्टिस, क्वेश्चन ही क्वेश्चन, प्रैक्टिस, जब तक मैं आपकी प्रैक्टिस वाली बुक भी निकालूंगा क्वेश्चन की शानदार, जो मैं ये क्वेश्चन कराता हूं ना सर आपके, इन सबको एक ही सूत्रधार में पिरोकर अच्छे से प्रैक्टिस वाले क्वेश्चन वाली बुक, यानी कि पांच से छह महीने तैयारी, फिर तीन महीने दो महीने टेस्ट सीरीज और एक से दो महीने स्व अध्याय सेल्फ स्टडी, क्योंकि जब तक आप खुद सेल्फ नहीं करेंगे तब तक अच्छा नहीं होगा। उस दौरान आप हिस्ट्री को जबरदस्त एक महीना पढ़िए, कल्चर एक महीना पढ़िए, ज्योग्राफी एक महीना पढ़िए, मैथ दो महीने पढ़िए, भाई साहब पाँच छह महीने तो आपके पढ़ने में चले जाएंगे। अब आपको कोचिंग नहीं करनी है, है ना, आप ऑफलाइन इधर उधर भटके मत मारो, आप तो घर पे बैठ जाओ और अच्छे कोर्सेज, मैं ये नहीं कहता मेरे कोर्सेज लो, है ना। अच्छे कोर्सेज जो भी आपको लगे पार्ट ए में, आप पर्टिकुलर कोर्सेज भी जा सकते हैं। सर हिस्ट्री ये सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, इनका कोर्स 100-200 में क्या ले लूँ क्या, आपकी इच्छा। सर ये ज्योग्राफी बहुत शानदार पढ़ाते हैं, इनका कोर्स 100-200 का ही ले लूँ क्या, हाँ ले लो, लेकिन लेके बैठो मत, उसको पूरे नोट्स बनाओ। तो समय है भाई, है ना, अच्छा समय है। और इसमें 9 महीने मैं तो मानता हूँ बहुत समय होता है। 9 महीने में मैं आपके साथ एकदम कदम ताल से यूट्यूब से, ऐप के माध्यम से लगातार जुड़ा रहूँगा और आपके लिए काम करता रहूँगा। और इसके साथ मैं और क्या लाने वाला, देखो समय मिलता है ना तो आदमी कई चीजें सोचता है। आपके लिए एनिमल हस्बेंड्री पूरी मैं चकाचक कराऊंगा। मैं कोशिश करूंगा इस 9 महीने में आप 45 क्वेश्चन के लायक बन जाए। भाई देखो समय मिलेगा तो मैं भी काम करूंगा, है ना, समय मिलेगा तो मैं भी आपके लिए काम कर सकता हूं। तो 45 नंबर जो आपके हैं मैं कोशिश करूंगा पूरे आए, है ना, पूरे तो पूरे, एक भी नहीं कटे। देखो उसमें मेरी कोशिश से खाली नहीं होगा, मैं तो पढ़ा दूंगा, याद करा दूंगा, लेकिन आपको वापस उसका रिकॉल करना पड़ेगा, मतलब आपको वापस उसको याद करना पड़ेगा और याद करने के लिए टाइम चाहिए। फिर आपके जो साइंस सब्जेक्ट है विज्ञान, ठीक है, साइंस में भी आप लोग ऐसे ही राजी हो रहे हो, कोई कैसा मैं बीएससी एमए साइंस हूँ, मैंने chemistry first grade second grade के कम से कम 50 बैच पढ़ा रखे हैं, बड़ी बड़ी कोचिंगों में बड़े बड़े, और सेल्फ खुद के भी पढ़ा रखे फर्स्ट ग्रेड के खुद के बैच। मैं बताऊं एमएससी पीएचडी करने के बाद भी आपको परमाणु क्रमांक नहीं आते। आपको घुमा के पूछ देना कि अभी लो बताओ लिवरमोरियम का परमाणु क्रमांक क्या होता है। आप में से जो कमेंट देख रहा बताना, बिना गूगल की बिना किताब देखे लिवरमोरियम का क्या होता है, 116 होता है। आपको घुमा के पूछा बताओ क्रिप्टॉन का कितना होता है, तो कई जने गायब हो जाएंगे। आपको घुमा के पूछा परमाणु क्रमांक पैंसठ वाला किस तत्व में होगा एसपीडीएफ में, तो गायब हो जाएंगे। लेकिन आप मेरे इसी चैनल पर देखें एसपीडीएफ की शानदार ट्रिक बनाई है, उनको याद करने में समय लगता है। तो आपके साइंस के मान के चलो 15 क्वेश्चन आएंगे, ये भी मैं एक ऐप ला रहा हूं बहुत सस्ता, मतलब एक रुपया एक दिन, पूरे साल का तीन सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ में तीन सौ पैंसठ से, और ऑफर प्राइस में और सस्ता लाऊंगा। तो एक रुपया एक दिन में आपके साइंस लाने वाला पूरी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। अब मैं बताओ, मैं डॉक्टर हूँ, मैंने 4 साल तैयारी करी और मैंने आर एस I S अनेकों अनेक बैच पढ़ा है, ठीक है। तो मुझसे आगे साइंस क्या होगी, बस मैं तो चुप था, है ना, क्योंकि वहाँ पे सब्जेक्ट पर्टिकुलर होता है। अब मैं फ्री हूँ तो जो मेरे को आएगा मैं आपको बताऊंगा। तो 45 और 15 कितने हो गए, 60। उसके बाद आपके जो है, है ना, आरपीएससी की तैयारी के दौरान मैंने कल्चर भी तैयार किया था, ठीक है। कल्चर का कोर्स नहीं आएगा, लेकिन इसके भी मेरा विचार है लगभग 15 क्वेश्चन आएंगे, ये आपके यूट्यूब पर होगा, ठीक है, यूट्यूब पर पूरा। हालांकि देखो विचार है, है ना, अब आपके और मेरे उस पर है। और रही बात करंट्स की, तो करंट्स को देखो बच्चा खुद तैयार करता है, तो आप करंट में क्या करें, अखबार पढ़े, मैं भी अखबार लगातार पढ़ता हूँ, मैं भी नोट्स बनाऊंगा। करंट के 10 क्वेश्चन, कितने क्वेश्चन है, 10 क्वेश्चन। तो आप देखो 45 और 15 कितने हो गए, 60, 60 और 15 कितने हो गए, 75, और 75 और 85। चलो इसके मान लो 5 ही मानते हैं एक बार, तो भी 80 क्वेश्चन होते हैं। तो आपके 80 क्वेश्चन तो मैं जी ठीक करवा सकता हूं खाली, चलो मैं मान लूँ करंट को एक बार आप खुद ही पढ़ लें, ठीक है। हालांकि मैं करंट की कुछ क्लासें लगाऊंगा, ठीक है, लेकिन ये दोनों यूट्यूब पे होगी, वो ऐप में होगी। सर यूट्यूब पे एनिमल नहीं पढ़ाओगे, सबको पता है भाई यूट्यूब पे है ना क्या होता है, है ना। इसमें 45 और ये 60, ये एप्लीकेशन में होगी, क्योंकि देखो एप्लीकेशन में क्या एक जिम्मेदारी होती है। यूट्यूब से कभी व्यक्ति का मन नहीं हो तो गायब हो जाता है, क्लास ले नहीं ले, है ना। लेकिन ऐप में एक जिम्मेदारी होती है, उसको लेना ही पड़ेगा। यानी ये 60 तो आपको एक एक टका टक कराया जाएगा और आपकी सहायता, लेकिन 50% पशु परिचर भर्ती मैं खुद लेके चलूंगा। उसके अलावा आपकी सी टी आई भी है, तो आप में से कई जने सी टी देंगे, ठीक है, तो सी टी में आपके साइंस पूरी काम आने वाली है। एक बड़ा सब्जेक्ट, टफ सब्जेक्ट आपको मैं देने वाला हूँ, 40-50% इसी से कवर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपके जो है केमिस्ट्री वाले बच्चे हैं उनका क्या करें, जो जेट है उनके लिए अलग वीडियो आएगा। ये वीडियो अभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए पशु परिचर भर्ती है और उनके लिए, ठीक है। तो भाई गम मनाने वाले एक दो दिन गम मना भी लो, 15 तारीख से अपनी कमर कस लो। यदि नौकरी लानी है, अपने माता पिता के चेहरे पे मुस्कान लानी है, जिंदगी सेट करनी है, तो तो ढंग से काम कर लो। भगवान कहते हैं ना साहब, ईश्वर का दिया हुआ अल्प नहीं होता और जो टूट जाए वो संकल्प नहीं होता। जीत को हार से दूर ही रखना मेरे दोस्त, क्योंकि जीत का कोई विकल्प नहीं होता, पढ़ाई के अलावा कोई विकल्प है ही नहीं। आप यदि सोचते हो कि कहीं कोई पेपर मिल जाए, ऐसा ही वाले हाल हो जाएंगे, ध्यान रखना, ठीक है। कहीं कोई आपको लगा सेटिंग हो जाएगी, ये हो जाएगा, तो आप ऐसा ही में देख लेना, जिनकी सेटिंग हुई ना उनका अभी क्या हाल हो रहा है, है ना। और मेहनत करने वाले जितने बच्चे थे आराम से नौकरी में लगेंगे। तो मेहनत करो दबा के, ठीक है। बाकी मैं आपके साथ हूँ, लगातार आपको यूट्यूब पे कक्षाएं दे रहा हूँ, लगातार एप्लीकेशन पे कक्षाएं आपको 15 तारीख से मिल जाएगी, है ना। और इस बार तो अच्छे से आपका काम करने वाले हैं, ठीक है। अब यह है कि मेरा हौसला सिर्फ आप हो, आपका हौसला मैं हूँ, दोनों मिलकर काम करेंगे। इसमें तो मुझे कोई हिला ही नहीं सकता और ये थोड़ा बहुत मुझे पढ़ना पड़ेगा। सर कल्चर आप तो साइंस वाला, आपको कैसा थी? अरे भाई आरपीएससी मैंने निकाला है, आरपीएससी निकाला तो आरपीएससी में जीके तगड़ी आती है, उसमें से कल्चर मेरे को तगड़ी आती। मैं दो चार वीडियो डालूंगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ओके, thank you, bye, सभी को ऑल the best, सब खैर।